Hello everyone, welcome to my YouTube channel Study Time Study. तो this is Dipti Yadav. देखिए गाइस, आज ये हमारा वोकैब सेशन का day 4 है। ओके, तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज ये हैं आपके 10 वर्ड्स जो द हिंदू न्यूज़पेपर से लिए जाते हैं। ओके, तो चलिए गाइज, मैं ये चाहूँगी कि मैं इनका एक्सप्लेनेशन बताऊँ, उससे पहले आप ये सारे वर्ड्स देखें और खुद से अपना आकलन करें, खुद से सेल्फ टेस्ट करें अपना कि आप कितने खुद से अटेम्प्ट कर सकते हो। ओके, क्योंकि ऐसे हम सडनली मीनिंग देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि अरे यार ये तो हमें आता था, लेकिन एग्जैक्टली बात क्या है वो आपको खुद पता चलेगी जब आप इसको देखेंगे, खुद से अटेम्प्ट करेंगे। और जितने आप इनको खुद से कर पाएँ तो please tell me your score in comment section. Okay, चलिए फर्स्ट वर्ड से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वर्ड है आपका स्ट्रिंजेंट। ओके, सेकंड वर्ड है आपका कन्फ्रंट। थर्ड वर्ड है सरपास। सॉरी, सरपास की यहाँ स्पेलिंग थोड़ी मिसप्रिंट है, यहाँ केवल डबल एस होगा, ट्रिपल एस नहीं होता। ओके, तो S U R P A double S, surpass. Okay, next, next है रिलायबल और नेक्स्ट है कॉन्सेंशियस। ओके, नेक्स्ट है प्रेरोगेटिव। सेवंथ वर्ड है डाउज एंड एट्थ वर्ड है प्रीजुडिस। नाइन्थ वर्ड है वायोलेट एंड टेंथ वर्ड है फ्राइट। ओके, अब आपने देख लिया होगा, आप खुद से देख लेना कि आपके कितने सही जाते हैं और प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। ओके, चलिए तो हम एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। ये आपका फर्स्ट मीनिंग स्ट्रिंजेंट। स्ट्रिंजेंट की पार्ट्स ऑफ स्पीच होती है एडजेक्टिव। ओके, और इसका हिंदी मीनिंग होता है कठोर। ओके, स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट मीन्स होता है ना कठोर, कड़ा। हम्म, सिनोनिम हो जाएँगे इसके फर्म और रिजिड। ओके, देखिए फर्म मीन्स दृढ़ भी होता है, दृढ़। ओके, और रिजिड मीन्स भी होता है कठोर। ओके, या कड़ा फिर। और इसके एंटोनिम हो जाएँगे लीनिएंट और फ्लेक्सिबल। ओके, तो लीनिएंट मीन्स क्या होता है उदार, और फ्लेक्सिबल मीन्स होता है लचीला। ओके, चलो ये फिर इसका एग्जाम्पल लेते हैं। Stringent guidelines were issued on air pollution, यानी कि वायु प्रदूषण के लिए कड़े दिशा निर्देश जारी किए गए। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है सेकंड वर्ड है आपका कन्फ्रंट। कन्फ्रंट की पार्ट्स ऑफ स्पीच है verb. Okay, parts of speech होती है इसकी वर्ब, इसका हिंदी मीनिंग हो गया सामना करना। ओके, एक होता है चैलेंज, इसको चैलेंज भी बोल सकते हैं। देखिए चैलेंज का हिंदी मीनिंग चुनौती देना या ललकारना या सामना करना, मतलब वहाँ पे जिस जगह पे ये यूज होगा उसके कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ये अपना मीन्स है वो चेंज कर, मतलब सारे मीनिंग होते हैं जिनके कई सारे अर्थ निकलते हैं एक मीनिंग के, लेकिन वहाँ पे जैसा कॉन्टेक्स्ट होता है उसी के अकॉर्डिंग वो अपना आ, मतलब मीन्स ले लेते हैं उस जगह पे। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे सिनोनिम हो जाएँगे इसके स्क्वायर अप टू और resist. Okay, square up to का मतलब होता है साहसपूर्वक सामना करना। ओके, रेसिस्ट का मतलब होता है बाधा डालना, प्रतिरोध करना या फिर सामना करना। ओके, और इसका एंटोनिम हो जाएगा अवॉइड। अवॉइड मीन्स होता है दूर रहना, बचना या फिर टालना। ओके, चलिए इसका एग्जाम्पल लेते हैं। 300 policeman confronted an equal number of union supporters, यानी कि 300 पुलिस वालों ने बराबरी के अनुपात में यूनियन सपोर्टर्स का सामना किया। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है थर्ड वर्ड है आपका सरपास। सरपास देखिए क्या होती है, ये इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच, स्पीच होता है वर्ब। ओके, और इसका हिंदी मीनिंग होता है श्रेष्ठ होना या फिर उत्तम होना। ओके, एक्सल, एक्सल मीन्स भी होता है उत्तम होना। ओके, और इसका सिनोनिम हो जाएगा एक्सीड और आउटडू। ओके, एंटोनिम हो जाएगा इसका फेल और इक्वल। फेल मीन्स भी क्या होता है, असफल होना, और इक्वल मीन्स क्या होता है, बराबर होना। ओके, चलिए एग्जाम्पल देखते हैं इसका। Pre war levels of production were surpassed in 1929, यानी कि उत्पादन का युद्ध पूर्व स्तर श्रेष्ठ था कब, 1929 में। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है रिलायबल। रिलायबल का पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है एडजेक्टिव, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा विश्वसनीय। डिपेंडेबल, डिपेंडेबल का हिंदी अर्थ होता है निर्भर रहने योग्य। ठीक है, देखिए जहाँ पे भी देखिए जो मीनिंग के सबसे आगे आता है उसको कहते हैं हम प्रीफिक्स, जो मीनिंग के पीछे आता है उसको कहते हैं हम सफिक्स। ओके, जिस भी मीनिंग में पीछे अगर सफिक्स में A B L E able लिखा हो तो मोस्ट प्रोबेबली वो क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। इसी तरीके से अगर किसी में भी सफिक्स एल वाई लिखा हो तो समझ लेना कि वो एडवर्ब होता है। ओके, ये मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं है बट नाइन्टी परसेंट है कि मतलब वो एडवर्ब होगा और एबल लिखा होगा तो वो एडजेक्टिव होगा। ओके, चलिए चलिए इसका सिनोनिम बताते हैं, well founded and well grounded. Okay, well founded means होता है मजबूत और वेल ग्राउंडेड मीन्स होता है तर्कसंगत, यानी कि कोई ऐसा मुद्दा जिस पर तर्क कर सकते हो, और वो मुद्दा जिस पे हम तर्क कर सकते हैं वो कैसा होगा, विश्वसनीय होगा, तभी उस पर हम तर्क कर सकते होंगे। ओके, तो तर्क संगत हो जाएगा। एंटोनिम हो जाएगा इसका अनरिलायबल, यानी कि अविश्वसनीय या फिर इसको बेईमान भी बोलते हैं। ओके, अब इसका एग्जाम्पल हो जाएगा newspaper are a reliable source of information, यानी कि जो न्यूज़पेपर होते हैं वो इंफॉर्मेशन का विश्वसनीय स्रोत होते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है कॉन्सेंशियस। कॉन्शियंशियस का पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है एडजेक्टिव और इसका हिंदी मीनिंग होता है ईमानदार। ओके, डिलीजेंट, देखिए डिलीजेंट मीन्स मेहनती भी होता है। ओके, डिलीजेंट, डिलीजेंट मीन्स ईमानदार भी होता है और क्या होता है, मेहनती भी होता है। ओके, परिश्रमी, मेहनती या फिर सावधान। ओके, सिनोनिम, इसका सिनोनिम हो जाएगा इंडस्ट्रियस। इंडस्ट्रियस मीन्स भी मेहनती है और इसी इंडस्ट्रियस से ही बनी है इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रियल एरिया। ओके, तो जो इंडस्ट्रीज जो होती है वो यहीं से बनी है इंडस्ट्रीज। ओके, इसका जो प्रीफिक्स है I N D U S, यही यूज किया गया है। ओके, और सेकंड है पंक्चुलियस। ओके, चलिए एंटोनिम है इसका कैजुअल। कैजुअल मीन्स होता है अनियमित या फिर अस्थिर। ओके, चलिए एग्जाम्पल लेते हैं इसका। Being a conscious man he took his duties very seriously, यानी कि एक ईमानदार होने के नाते उसने अपने कर्तव्यों को बहुत गंभीरता से लिया, राइट। नेक्स्ट, नेक्स्ट है सिक्स्थ वर्ड है आपका प्रेरोगेटिव। प्रेरोगेटिव का जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो क्या होता है? नाउन, ओके। इसकी हिंदी मीनिंग होता है इसका विशेषाधिकार। एंटाइटलमेंट, एंटाइटलमेंट मीन्स होता है अधिकार या फिर पात्रता या फिर हक, राइट। चलिए सिनोनिम हो जाएगा इसका right and privilege. Right means भी अधिकार होता है और प्रिविलेज मीन्स भी क्या होता है? अधिकार होता है, ओके। एंटोनिम, एंटोनिम और इसका क्या हो जाएगा? डिस्क्वालिफिकेशन। डिस्क्वालिफिकेशन मीन्स होता है अपात्रता या फिर निकम्मापन, ओके। चलिए नेक्स्ट इसका एग्जांपल लेते हैं। In some countries higher education is predominantly the prerogative of the rich, यानी कि कुछ देशों में उच्च शिक्षा मुख्यतः अमीरों का अधिकार है, राइट। नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं, सेवंथ वर्ड है डाउस। डाउस का जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो क्या होता है? वर्ब होता है, ओके। चलिए इसका हिंदी मीनिंग होता है शराबोर करना, मतलब यानी कि शराबोर का मतलब होता है पूरी तरीके से किसी में डूब जाना, भीग जाना, ओके। इसका ये मीनिंग हो जाएगा ड्रेंच। ड्रेंच मीन्स होता है ना भीग जाना, है ना। सिनोनिम, सिनोनिम शोक, शोक, शोक मीन्स होता है डुबोना, है ना। शाउस, शाउस मीन्स भी होता है डुबोना। या शाउस उस जगह पे स्पेशली यूज किया जाता है जब मछलियों को नमक के पानी के घोल में रखा जाता है, तो वहाँ पे उस, उसमें शाउस वर्ड यूज करते हैं हम लोग उसके लिए, ओके। और इसका एंटोनिम हो जाएगा ड्राई। ड्राई मीन्स क्या हो जाएगा? सूखा। देखिए डाउज में शराबोर करना यानी पूरी तरीके से भीगा हुआ, और एंटोनिम मीन्स क्या हो जाएगा? ड्राई यानी कि सूखा, ओके। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं इसका। He doused the car with petrol and set it on fire, यानी कि उसने कार को पेट्रोल से डुबो दिया, पूरी तरीके से भिगो दिया और फिर उसमें आग लगा दी, ठीक है, कार को आग लगा दी उसने, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है एट्थ वर्ड है आपका प्रीज्यूडिस। प्रीज्यूडिस का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हो जाएगा? नाउन, ओके। इसका हिंदी मीनिंग होता है पक्षपात, राइट। तो चलिए इसके सिनोनिम देखते हैं, बाइस, बाइगोट्री एंड पार्शियलिटी, ये सब क्या है? पक्षपात के ही मीनिंग है, ओके। चलिए एंटोनिम हो जाएगा इसका फेयरनेस। फेयरनेस मीन्स होता है निष्पक्षता, राइट। एग्जाम्पल हो जाएगा इसका the English always have prejudice against the foreigners, यानी कि इंग्लिश में हमेशा विदेशियों के प्रति पक्षपात रहता है, राइट। नेक्स्ट, नेक्स्ट है नाइन्थ वर्ड है वायोलेट। वायोलेट का पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है वर्ब और इसका हिंदी मीनिंग होता है उल्लंघन करना, ओके। चलिए इसका सिनोनिम हो जाएगा कॉन्ट्रावेन। देखिए कॉन्ट्रा, कॉन्ट्रा मीन्स तो होता ही है किसी का विरोध करना, विरोधाभास होता है वहाँ पे, वहाँ पे हम लोग कॉन्ट्रा का यूज करते हैं। कॉन्ट्रा, कॉन्ट्राडर्स, इस तरीके से मीनिंग होते हैं ना, तो इसी तरीके से यहाँ पे ये कॉन्ट्राबेन, ओके। जहाँ पे भी प्रीफिक्स कॉन्ट्रा आए समझ लेना वहाँ विरोध हो रहा है, किसी ना किसी चीज का विरोध है वहाँ पे, ठीक है। तो ये वही है कॉन्ट्रावेन उल्लंघन करना। इन्फ्रिंज एंड इन्फ्रैक्ट, इन्फ्रिंज मीन्स भी होता है आ, किसी की अवहेलना करना या किसी का उल्लंघन करना, और कॉन्ट्रावेन मीन्स भी होता है अवहेलना करना, ओके। और इन्फ्रैक्ट मीन्स एंटोनिम, एंटोनिम इसका क्या हो जाएगा? कॉम्प्लाई विद। कॉम्प्लाई विद का मतलब होता है पालन करना, राइट। चलिए इसका एग्जाम्पल लेते हैं। He was accused of violating basic norms, यानी कि वह बेसिक नियमों का उल्लंघन करने का आरोपी था, राइट। नेक्स्ट, नेक्स्ट है लास्ट एंड टेंथ वर्ड, ये है फ्राइट। फ्राइट का जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है वो होता है नाउन, और इसका हिंदी मीनिंग होता है भय या फिर डर। फियर, फियर मीन्स भी डर होता है। सिनोनिम है इसके टेरर एंड हॉरर। टेरर का मतलब होता है आतंक, दहशत, है ना, और हॉरर का मतलब भी होता है आतंक या फिर डर भरा हुआ किसी के लिए दहशत। और एंटोनिम हो जाएगा इसका सिक्योरिटी। सिक्योरिटी मीन्स होता है सुरक्षा व्यवस्था या फिर रक्षा करना या बचाव करना, ओके। और एग्जाम्पल हो जाएगा इसका I jumped up in fright, यानी कि मैं भय में कूद गया, मैं भय की वजह से कूद गया, ओके। चलिए नेक्स्ट है अब आपका वन वर्ड। वन वर्ड में हम डिफरेंट डिफरेंट डिसीजेस के बारे में देखेंगे। चलिए देखते हैं। फर्स्ट वर्ड है आपका इसमें अनीमिया। अनीमिया मीन्स होता है क्या? डिफिशियंसी ऑफ ब्लड, यानी कि जब आपके अंदर, अ, ब्लड की कमी हो जाए तो उसको हम क्या कहेंगे? अनीमिया। उसका एक वर्ड बोलेंगे हम कि हमें अनीमिया हो गया है, ओके। नेक्स्ट, जो बीमारी टच से फैलती है, छूने से, स्प्रीड्स बाय टच, जो बीमारी छूने से फैलती है उस बीमारी को हम क्या कहते हैं? कॉन्टाजियस, ठीक है, यानी कि छूत से फैलने वाला रोग। नेक्स्ट, नेक्स्ट है एपिडेमिक, यानी कि spreads quickly over a large area, यानी कि एक लार्ज एरिया में, काफी बड़े एरिया में जल्दी से फैल जाए, जैसे अभी कोरोना फैल रहा है, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे? एपिडेमिक। तो कोरोना क्या है? एपिडेमिक है, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है डायग्नोसिस। डायग्नोसिस का मतलब क्या होता है? Finding the cause of disease. लेकिन यहाँ पे मतलब क्या होता है कि हम जो, अ, हमारी डिसीज है, बीमारी है, उसका हम कॉज फाइंड करते हैं कि किस वजह से ये बीमारी हुई है। इसीलिए जहाँ पे अल्ट्रासाउंड या एक्सरे वगैरह होते हैं या ब्लड टेस्ट होता है, वहाँ पे लिखा रहता है डायग्नोस्टिक्स सेंटर, ओके, इसीलिए वहाँ लिखा रहता है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है न्यूरोटिक। न्यूरोटिक का मतलब क्या होता है? मानसिक रोगी, जिसको हम क्या बोलते हैं? नर्वस डिसऑर्डर, जिसको तंत्रिका तंत्र में प्रॉब्लम हो जाती है, तंत्रिका तंत्र के रोग से ग्रस्त होता है, उसको हम बोलते हैं न्यूरोटिक, ओके। नेक्स्ट है hereditary. Hereditary descending from father to son, ये वो बीमारी होती है जो फादर से सन में चली जाती है, यानी कि आनुवंशिक होती है, पैतृक होती है, उसको हम क्या कहते हैं? हेरिडिटेरी, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है एनेस्थेटिक। एनेस्थेटिक देखिए, जब कि, किसी का ऑपरेट वगैरह, ऑपरेशन वगैरह होता है तो वहाँ पे एनेस्थीसिया दिया जाता है उसको बेहोश करने के लिए, ठीक है, ये वही एनेस्थेटिक है, यानी कि गिवन टू ट्रैंक्विलाइज, किसी को शांत करने के लिए बेहोशी की दवा जो दी जाती है उसको हम कहते हैं एनेस्थेटिक, ओके। नेक्स्ट है इन्फेक्शियस। इन्फेक्शियस का मतलब होता है स्प्रीड्स थ्रू एयर, यानी कि जो हवा के द्वारा फैलता है उसको हम क्या कहेंगे? इन्फेक्शियस कहेंगे, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है endemic. Disease typical of a region, यानी कि वह बीमारी जो किसी टिपिकल रीजन में फैली हुई है, यानी कि इसको हिंदी में बोलेंगे स्थानीय बीमारी, इसको हम क्या कहेंगे? एंडेमिक, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है पैथोलॉजी। पैथोलॉजी पे क्या होता है? स्टडी ऑफ डिसीज, यानी कि बीमारियों की, बीमारियों का अध्ययन किया जाता है, ओके। इसको तो वहां पे हम क्या कहते हैं उसको? पैथोलॉजी, ओके। चलिए नेक्स्ट है अब आपका इडियम एंड फ्रेजेस। चलिए इडियम एंड फ्रेजेस देखते हैं।
फर्स्ट है आपका अपसेट द एप्पल कार्ट, यानी कि स्पॉइल प्लान्स एंड अरेंजमेंट। वह इंसान कोई भी जो आपके प्लान्स और अरेंजमेंट को स्पॉइल कर दे, बर्बाद कर दे, तो वहाँ पे क्या बोला जाएगा? Upset the apple cart. Okay, next, next है आर्म्ड टू द टीथ, यानी कि फुली इक्विप्ड, यानी कि अस्त्र शस्त्र का भंडार होना। ओके, तो इसको हम क्या कहेंगे? Armed to the teeth. Okay, next, next है अप इन आर्म्स। नेक्स्ट है अप इन आर्म्स, यानी कि प्रोटेस्ट एंग्रीली, यानी कि गुस्से में विरोध करना। ओके, तो इसको हम इडियम एंड फ्रेजेस में, इडियम में क्या बोलेंगे उसको? Up in arms. Okay, next, next है गेट द एक्स, तो इसका, इसको क्या बोलेंगे? बी डिसमिस्ड, यानी कि खारिज करना। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है have an axe to grind, इसका हो जाएगा बियर अ पर्सनल ग्रज, यानी कि अपने, अपना मतलब हल होना। ओके, तब उसको हम बोलते हैं have an axe to grind. Next, next है बेंड ओवर बैकवर्ड्स, यानी कि take great paint, pains to do something, यानी कि किसी की सहायता, किसी को सहायता देने के लिए हर संभव कोशिश करना। Take a, take great pains to do something. Okay,
वो थैंक यू गाइज। चलिए तो फिर आज का सेशन यहीं तक, और आप, आपको अगर अच्छा लगा हो हमारा सेशन तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।